दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप किस प्रकार से किसी लॉजिक के अकॉर्डिंग सर्किट को बनाओगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, हमारे पास में एक लॉजिक है जिसमें ये कहा जा रहा है कि हमारे पास में एक कन्वेयर बेल्ट है, उसको रन करवाने के लिए motor का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब ये जो motor है, इस motor को चालू करने के लिए स्टार्ट पुश बटन का इस्तेमाल किया जाएगा। स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने से कन्वेयर बेल्ट चालू हो जाएगा और कन्वेयर बेल्ट के चालू होने के बाद ये जो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट आके यदि लिमिट स्विच से टकराता है तो इस कंडीशन में हमारा कन्वेयर बेल्ट थोड़ी देर के लिए रुक जाएगा 10 सेकेंड के लिए। उसके बाद कन्वेयर बेल्ट हमारा दोबारा चालू हो जाएगा। फिर से यहाँ पे दूसरा ऑब्जेक्ट आएगा, वो आके लिमिट स्विच से टकराएगा, फिर से हमारा कन्वेयर बेल्ट 10 सेकेंड के लिए रुक जाएगा, फिर दोबारा चालू हो जाएगा। ये जो प्रोसेस, ये प्रोसेस हमेशा चलते रहेगा जब तक कि हम स्टॉप पुश बटन को ना प्रेस करें। स्टॉप पुश बटन को प्रेस करते ही हमारा कन्वेयर बेल्ट पूरा का पूरा रुक जाएगा। तो ये जो कन्वेयर बेल्ट है, इस कन्वेयर बेल्ट को इस वाले लॉजिक के अकॉर्डिंग वर्क करवाने के लिए हमें पूरा सर्किट को बनाना है। तो देखिए दोस्तों, यदि आप सर्किट को बनाने जाओगे तो सर्किट बनाने के लिए आपको कुछ electrical डिवाइस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा motor है उसको चालू करने के लिए स्टार्ट पुश बटन है, सर्किट को बंद करने के लिए स्टॉप पुश बटन है। इसके अलावा जो हमारा motor होगा उसको चालू बंद करने के लिए कॉन्टेक्टर इस्तेमाल करेंगे। कन्वेयर बेल्ट के ऊपर में जो लिमिट स्विच लगाया गया उसका भी इस्तेमाल हम करेंगे। साथ ही साथ में उसमें कहा जा रहा है कि हमें कन्वेयर बेल्ट को 10 सेकेंड के लिए बंद करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे टाइमर का इस्तेमाल करेंगे। इन सभी के अलावा हमें यहाँ पे एक रिले भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो रिले, इस रिले का काम क्या होगा ये आप आगे समझ जाओगे। अब इन सभी electrical डिवाइस के अलावा हमें यहाँ पर एक ओवरलोड रिले का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो ओवरलोड रिले, इसका काम ये होगा कि जो हमारा motor है उस motor को ओवरलोड से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। तो कुल मिला के हमें केवल इतना ही electrical डिवाइस का इस्तेमाल करना होगा और इन सभी का इस्तेमाल करते हुए हमें सर्किट को बनाना होगा। तो कन्वेयर बेल्ट को रन करवाने के लिए मेरे पास में जो motor है उस motor का सिंबल यहाँ पे बनाया गया है। अब ये जो motor है, इस motor को चालू बंद करने के लिए पावर wiring यहाँ पे किया गया है। पावर wiring में हमने कॉन्टेक्टर और ओवरलोड रिले का इस्तेमाल किए हैं। अब इस motor को यदि हमें चालू करना है तो इसके लिए इस वाले कॉन्टेक्टर को चालू करना पड़ेगा और motor को बंद करने के लिए इस वाले कॉन्टेक्टर को बंद करना पड़ेगा। तो कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करने के लिए हम पूरा कंट्रोल सर्किट को बनाएंगे। कंट्रोल सर्किट को बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा यहाँ पे ओवरलोड रिले है, इस ओवरलोड रिले का जो एनसी कॉन्टैक्ट है, जैसे कि यहाँ पे एनसी कॉन्टैक्ट है, इस वाले एनसी कॉन्टैक्ट को सबसे पहले इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। मतलब कि जो हमारा फेज सप्लाई है उस फेज सप्लाई को ले जाके ओवरलोड रिले के 95 नंबर के टर्मिनल के साथ इसको हम कनेक्ट कर देंगे।
अब इसको कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो 96 नंबर का टर्मिनल है, इस टर्मिनल से एक वायर को ले जाके स्टॉप पुश बटन को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। अब यहाँ पे जो wiring किया गया, ये wiring किस प्रकार से किया गया एक बार थोड़ा सा समझ लीजिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरे पास में ओवरलोड रिले है। इस ओवरलोड रिले में यहाँ पे 95 नंबर का टर्मिनल और यहाँ पे 96 नंबर का टर्मिनल है। ये जो यहाँ पे टर्मिनल है, ये टर्मिनल होता है एनसी कॉन्टैक्ट और यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट है। तो जो हमारा कंट्रोल सर्किट होती है उस कंट्रोल सर्किट में हम ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट इस्तेमाल करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारा फेज सप्लाई होगा उस फेज सप्लाई को लाके सबसे पहले यहाँ पे जो 95 नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद ये जो 96 नंबर का टर्मिनल है यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा स्टॉप पुश बटन है इसको इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। अब इस वाले स्टॉप पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से एक वायर को ले जाके स्टार्ट पुश बटन को इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे और यहाँ से एक वायर को ले जाके हमारा जो रिले, इस रिले को ऑपरेट करवाने के लिए पावर सप्लाई प्रोवाइड करेंगे। मतलब कि हमें क्या करना होगा कि जो हमारा स्टॉप पुश बटन है वहाँ से पावर सप्लाई को ले जाके स्टार्ट पुश बटन को इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। अब ये जो स्टार्ट पुश बटन है इसके जरिए मोस्टली कंडीशन में हम मेन कॉन्टेक्टर को चालू बंद करते हैं, लेकिन अभी के टाइम पे जो हमारा कन्वेयर बेल्ट है इस कन्वेयर बेल्ट को हमें थोड़ी समय के लिए बीच में रोकना है, उसके बाद इसको दोबारा ऑटोमेटिकली चालू करना है। तो यदि हमें इस वाले कन्वेयर बेल्ट को ऑटोमेटिकली दोबारा से चालू करना है तो इस कंडीशन में हमें रिले का इस्तेमाल करना होगा। तो यहाँ पे मेरे पास में एक रिले है, इस रिले को मैं स्टार्ट करूँगा स्टार्ट पुश बटन के जरिए। तो यहाँ पे जो वायर मैंने कनेक्ट करके रखा हूँ इसको मैं डिलीट कर दूंगा और डिलीट करने के बाद स्टार्ट पुश बटन से पावर सप्लाई चला जाएगा इस वाले रिले के ए वन टर्मिनल पे। अब ये जो रिले, इस रिले को ऑपरेट करवाने के लिए न्यूट्रल पावर सप्लाई भी चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा न्यूट्रल पावर सप्लाई है इस वाले न्यूट्रल पावर सप्लाई को लाके डायरेक्टली ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा। इस प्रकार से हम connection कर देंगे। अब यहाँ पे जो हमारा रिले, इस रिले का जो एनो कॉन्टैक्ट होता है, जैसे कि ये वाला एनो कॉन्टैक्ट हो गया, तो इस एनो कॉन्टैक्ट को हम स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से। यदि हम इसको पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे तो इस कंडीशन में क्या होगा, यदि हम यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके रिले को चालू करते हैं तो इस कंडीशन में रिले का जो एनो कॉन्टैक्ट है वो क्लोज हो जाएगा, जिसके वजह से पावर सप्लाई यहाँ से हमेशा फ्लो होते रहेगा और जो हमारा रिले, ये रिले हमेशा ऑन कंडीशन में रहेगा। अब इस रिले को बंद करने के लिए सिंपली स्टॉप पुश बटन को प्रेस कर देंगे, रिले हमारा बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने इस वाले रिले को चालू बंद करने के लिए connection कर दिए। अब ये जो रिले, इस रिले के चालू होने के बाद ये जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है जिसके जरिए हम motor को चालू बंद करेंगे उसको ऑपरेट करवाने के लिए हमें connection करना है। तो connection करने के लिए हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इस कॉन्टेक्टर का जो ए टू टर्मिनल है उसको neutral power supply directly provide कर देंगे।
न्यूट्रल पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के बाद इसको हमें फेज सप्लाई भी प्रोवाइड करना है। तो फेज सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए हम यहाँ पे बीच में लिमिट स्विच का connection कर देंगे। जैसे कि हमारा जो लॉजिक था उस लॉजिक में कहा गया था कि जैसे ही हमारा लिमिट स्विच ऑपरेट होता है तो तुरंत ही हमारा मोटर स्टॉप हो जाना चाहिए और मोटर हमारा केवल 10 सेकेंड के लिए बंद रहेगा। 10 सेकेंड के बाद में हमें ऑटोमेटिकली मोटर को चालू करना है। तो मोटर को बंद करने के लिए हम यहाँ पे लिमिट स्विच का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस वाले लिमिट स्विच का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उस कॉन्टैक्ट के जरिए पावर सप्लाई जाएगा कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे। मतलब कि हम कॉन्टेक्टर को फेज सप्लाई लिमिट स्विच के जरिए प्रोवाइड करेंगे और इस वाले लिमिट स्विच को incoming power supply start push button के आउटपुट टर्मिनल से जाएगा। मतलब कि हम इस प्रकार से connection कर देंगे। अब इतना connection करने के बाद क्या होगा कि जो हमारा मोटर है उस मोटर को चालू करने के लिए स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा, मोटर हमारा चालू हो जाएगा। अब मोटर यदि हमारा चालू हो जाता है तो क्या होगा, जो हमारा ऑब्जेक्ट है जो कि कन्वेयर बेल्ट के ऊपर रखा हुआ है वो आके लिमिट स्विच को प्रेस करेगा। जैसे ही लिमिट स्विच प्रेस होगा तुरंत ही हमारा मोटर बंद हो जाएगी। अब यहाँ पे मोटर हमारा बंद हो गया। बंद होने के बाद हमें इसको दोबारा चालू करना है टेन सेकेंड के बाद। तो मोटर को टेन सेकेंड के बाद चालू करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे हमारा टाइमर है इस टाइमर का connection करते हुए इस वाले कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए पूरा connection कर देंगे। connection करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को ले जाके टाइमर का जो ए वन टर्मिनल है उसके साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। अब इस टाइमर का जो ए टू टर्मिनल है वहाँ पे न्यूट्रल पावर सप्लाई हम डायरेक्टली प्रोवाइड कर देंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास में टाइमर है। इस टाइमर को यदि हमें ऑपरेट करवाना है तो ऑपरेट करवाने के लिए टाइमर का जो ए वन टर्मिनल है वहाँ पे हमें फेज सप्लाई को कनेक्ट करना होगा और टाइमर का जो ए टू टर्मिनल है वहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई को कनेक्ट करना होगा। तो टाइमर को ऑपरेट करवाने के लिए हमें सिंपली फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। अब इतना connection करने के बाद क्या होगा कि जो हमारा यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करते ही हमारा मोटर चालू हो जाएगी, मतलब कि कन्वेयर बेल्ट हमारा चालू हो जाएगा। कन्वेयर बेल्ट के चालू होने के बाद जो हमारा लिमिट स्विच है यदि ऑपरेट होता है तो इसके ऑपरेट होने से हमारा टाइमर भी ऑपरेट हो जाएगा और टाइमर में जो भी हम टाइम सेट करेंगे उतना टाइम के बाद इस वाले कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए हम यहाँ पे connection कर देंगे। तो कॉन्टेक्टर को किस प्रकार से चालू करेंगे इसको एक्सप्लेन करने से पहले यदि आप चाहते हो कि आपको कोई भी starter को बनाना हो उस वाले starter को आप खुद से बना दो, या फिर किसी electrical panel का wiring करना हो तो wiring आप खुद से कर दो। यदि आप ये सब नॉलेज रखना चाहते हो तो इसके लिए मेरा जो कोर्स है electrical wiring master course, इस कोर्स को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यदि आप कोर्स को ज्वाइन करते हो तो आप पूरा electrical wiring का बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक का जो wiring का कॉन्सेप्ट होती है वो कॉन्सेप्ट को आप समझ जाओगे। Electrical wiring का जो कोर्स है उस कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा जो कमेंट है, कमेंट में जो पहला कमेंट होगा उस कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा।
तो लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्टली कोर्स को ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलते हैं हमारे सर्किट पे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो लिमिट स्विच है, ये यदि लिमिट स्विच ऑपरेट होता है तो इस कंडीशन में ये जो टाइमर है, ये टाइमर हमारा ऑपरेट हो जाएगा। अब ये जो टाइमर है, इस टाइमर के ऑपरेट होते ही हमें कुछ ऐसा करना है जिससे कि जो हमारा कॉन्टेक्टर है, ये कॉन्टेक्टर हमारा चालू हो जाए। तो कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए हम यहाँ पे चाहें तो एनो कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये एनो कॉन्टैक्ट होगा हमारे इस वाले टाइमर का। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि ये जो एनो कॉन्टैक्ट है, इसका जो सिंबल है उसको चेंज कर देता हूँ। ये हो गया टाइमर का सिंबल जो कि ऑन डिले टाइमर है। यहाँ पे जो हम टाइमर इस्तेमाल करेंगे, ये टाइमर हमारा ऑन डिले टाइमर होना चाहिए। तो टाइमर को पावर सप्लाई तो हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। अब इस टाइमर का जो N O N C contact है, जैसे कि आप देख सकते हो इस वाले टाइमर में यहाँ पे पंद्रह नंबर का टर्मिनल, पच्चीस नंबर का टर्मिनल, छब्बीस नंबर का टर्मिनल, सोलह नंबर का टर्मिनल, अठारह नंबर का टर्मिनल, अट्ठाईस नंबर का टर्मिनल है। यहाँ पे जो पंद्रह नंबर का टर्मिनल और पच्चीस नंबर का टर्मिनल ये होता है कॉमन टर्मिनल, छब्बीस नंबर का टर्मिनल और सोलह नंबर का टर्मिनल होता है एनसी कॉन्टैक्ट, और यहाँ पे जो अट्ठाईस नंबर और अठारह नंबर का टर्मिनल है ये टर्मिनल होता है एनओ कॉन्टैक्ट। तो इस वाले टाइमर का हम इस्तेमाल करेंगे पंद्रह नंबर का टर्मिनल और यहाँ पे जो अठारह नंबर का टर्मिनल है इसका हम इस्तेमाल करते हुए इस वाले कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए connection करेंगे। connection करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे हमारा लिमिट स्विच है इस लिमिट स्विच के इनकमिंग टर्मिनल से एक वायर को ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। अब इस वाले एनओ कॉन्टैक्ट के आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई को लाके इस वाले लिमिट स्विच का एनसी कॉन्टैक्ट जो है उस कॉन्टैक्ट के साथ इसको हम कनेक्ट कर देंगे। तो इतना connection करने के बाद जो हमारा starter है वो starter हमारा पूरा का पूरा बन चुका है। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे, यदि मैं यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन को प्रेस कर दूं तो motor मेरा चालू हो गया। motor के चालू होने से कन्वेयर बेल्ट हमारा स्टार्ट हो जाएगा और कन्वेयर बेल्ट पे जो ऑब्जेक्ट रखा होगा, जैसे कि जो प्रोडक्ट रखा हुआ है, वो प्रोडक्ट आके इस वाले लिमिट स्विच को ऑपरेट करवा देगा। इसके ऑपरेट होते ही यहाँ पे जो हमारा टाइमर है ये टाइमर ऑपरेट होगा और इसके जरिए हमारे कॉन्टेक्टर को दोबारा चालू किया जाएगा थोड़ी समय के बाद। अभी के टाइम पे यहाँ पे हमारा जो टाइमर है इस टाइमर में केवल दो सेकंड का टाइम सेट है। तो अभी के टाइम पे मैं इस वाले टाइमर में फाइव सेकंड का टाइम सेट कर दिया केवल आपको बताने के लिए। तो पावर सप्लाई को मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद स्टार्ट पुश बटन को जैसे ही मैं प्रेस करता हूँ motor मेरा चालू हो चुका है। motor के चालू होने के बाद यहाँ पे जो लिमिट स्विच है ये लिमिट स्विच ऑपरेट होगा। इसके ऑपरेट होने से टाइमर में पावर सप्लाई चला जाएगा और टाइमर में जो भी हम टाइम सेट करेंगे उतना टाइम के बाद हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगा, मतलब कि motor हमारा चालू हो जाएगा। और motor के चालू होने से यहाँ पे जो लिमिट स्विच है वो रीसेट हो जाएगी और रीसेट होने के बाद यहाँ पे हमारा टाइमर ऑफ हो चुका है। अब यदि हमारे कन्वेयर बेल्ट पे दूसरा प्रोडक्ट आती है और वो आके इस वाले लिमिट स्विच से टकराती है तो दोबारा हमारा कन्वेयर बेल्ट रुक जाएगी और रुकने के बाद यहाँ पे जो हमारा टाइमर है ये टाइमर दोबारा से कन्वेयर बेल्ट को चालू कर देगा, वो भी टेन सेकंड के बाद। फिलहाल के टाइम पे यहाँ पे हमने फाइव सेकंड का टाइम सेट किए थे।
तो जैसे कि आप देख सकते हो जो हमारा लॉजिक है उस लॉजिक के अकॉर्डिंग पूरा का पूरा ये सर्किट हमारा बन चुका है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के द्वारा हमने ये सीखे कि किस प्रकार से हम किसी भी लॉजिक के अकॉर्डिंग किसी सर्किट को बनाएंगे। दोस्तों यदि आप इस प्रकार से पूरा wiring को सीखना चाहते हैं तो मेरा जो कोर्स है उस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिएगा। कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा यदि आप ये सीखना चाहते हो कि इस प्रकार से हम बिना टाइमर इस्तेमाल किए star delta starter को बनाएंगे तो इसके लिए ये जो वीडियो है इस वीडियो को आप देख लीजिएगा। इस वाले वीडियो में आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।